दोस्तों एपिसोड नाइन्थ है आपका आज ट्रिपल सी एडवांस कोर्स का। ट्रिपल सी एडवांस कोर्स का एपिसोड नाइन्थ में आज मैं आपको बताने वाला हूँ microprocessor के बारे में। Microprocessor क्या होते हैं आपको मैं बता चुका हूँ पिछले एपिसोड में बहुत अच्छे से, लेकिन आज हम डिटेल में पढ़ेंगे microprocessor के बारे में, यानी कि सीपीयू के बारे में, जिसको अब आप अक्सर कहते हो सीपीयू। तो आप वो जो एक डिब्बा जैसा होता है उसको हम सीपीयू ना कह करके सीपीयू के अंदर होता है मदरबोर्ड, और मदरबोर्ड में इंस्टॉल होता है हमारा Microprocessor, इसी को हम कहते हैं सीपीयू या central processing unit. इसके बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं, तो चलिए इस वीडियो को बिना किसी बकवास के हमेशा की तरह स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले मैं आपसे कहूंगा कि आप ये नाइन्थ एपिसोड है, इसके पहले जितने भी एपिसोड हैं वो भी देख कर आइए। वीडियो को स्टार्ट करूं उससे पहले मैं आपको, चलिए तो यहाँ पे बात कर लेते हैं Microprocessor की। Microprocessor मैं पढ़ाना स्टार्ट करूं उससे पहले जो है मैं यहाँ पे, तो यहाँ पे दरअसल है इसमें आ नहीं रहा है ड्रा करने का लाइन, हाँ अब आ गया। तो यहाँ पे चलिए मैं इसको स्टार्ट कर लेता हूँ। ये देखिए Microprocessor की मैं बात कर रहा हूँ, central processing unit microprocessor जिसको हम कहते हैं। Computer central processing unit built on a single integrated circuit. ये देखिए जो माइक्रो सीपीयू है, central processing unit या सीपीयू है, ये बिल्ट होता है कहाँ पे, सिंगल इंटीग्रेटेड सर्किट, यानी कि <clears throat> इसको हम सिंगल इंटीग्रेटेड सर्किट के पे जो है ये बिल्ट होता है, ठीक है। सिंगल इंटीग्रेटेड सर्किट भी इसको हम कह सकते हैं क्योंकि एक सिंगल आईसी है, ठीक है। ये इंटीग्रेटेड सर्किट है, एक सिंगल चिप जैसी होती है, जैसे ये देखिए ये, ठीक है ना। और इसमें बहुत सारे आपको जो है ट्रांजिस्टर, आईसी ये सब मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये सिंगल इंटीग्रेटेड सर्किट पे बनी होती है। It is called a microprocessor कहा जाता है। A digital computer with one microprocessor which acts as a CPU is called microprocessor, micro computer. एक ऐसा डिजिटल कंप्यूटर, डिजिटल कंप्यूटर क्या होता है मैं पिछले एपिसोड में क्लियर कर चुका हूं। एक ऐसा डिजिटल कंप्यूटर जिसमें एक Microprocessor होता है और जो सीपीयू की तरह एक्ट करता है, इसको हम कहते हैं माइक्रो कंप्यूटर। ऐसा डिजिटल कंप्यूटर जिसमें एक Microprocessor होता है उसको हम माइक्रो कंप्यूटर कहते हैं। It is a programmable, multipurpose, clock driven, register based electronic device that reads binary instruction from a storage device. तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि मतलब सीपीयू क्या क्या कर सकता है। तो ये प्रोग्रामेबल होता है, मल्टीपर्पज होता है, क्लॉक ड्रिवन होता है, क्लॉक ड्रिवन है घड़ी ड्रिवन, और रजिस्टर बेस्ड होता है, रजिस्टर एक मेमोरी है, ठीक है, और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, ठीक है। दो that reads binary instruction from a storage device called memory. ये जो सीपीयू है या Microprocessor है, इसका काम होता है बाइनरी इंस्ट्रक्शन को रीड करना, ठीक है। क्या करना है, बाइनरी इंस्ट्रक्शन को रीड करना। मैं एक बार इसे इरेज कर देता हूँ, फिर अच्छे से आपको बताता हूँ। तो इसका जो मेन काम है वो है बाइनरी इंस्ट्रक्शन को रीड करना। कहाँ से रीड करना, स्टोरेज डिवाइस से, जिसको हम मेमोरी कहते हैं।
Accept binary data as input, binary data को इनपुट के तौर पर एक्सेप्ट करना और प्रोसेस करना। प्रोसेस के बाद according to those instruction provide result as output, output के तौर पर रिजल्ट देना। जैसे मान लीजिए आपने इनपुट के तौर पर कुछ भी दिया, उस इनपुट को, इनपुट डेटा को वो पहले बाइनरी में कन्वर्ट करेगा, उसके बाद सी, सीपीयू में इसकी प्रोसेस, प्रोसेस चलेगी, यानी कि microprocessor में इसकी प्रोसेस चलेगी, उसके बाद आपकी डेटा या इंस्ट्रक्शन के आधार पर उसको आउटपुट एक नियत दे देगा जो भी आपको चाहिए होगा। The microprocessor contains millions of tiny component like transistor. एक जो microprocessor होता है उसमें जो है मिलियंस ऑफ टिनी कंपोनेंट्स होते हैं, मिलियंस ऑफ छोटे छोटे कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे ट्रांजिस्टर हो गया, रजिस्टर हो गया, डायोड हो गया, ठीक है, दैट वर्क्स टुगेदर, जो एक साथ काम करते हैं। डायोड, डायोड समझ रहे हो ना, एनोड एंड कैथोड, ये सब क्या होते हैं, डायोड होते हैं। जहाँ पे एनोड जैसे मान लीजिए, ठीक है, ये एनोड हो गया। एनोड कैसा होता है डायोड? एनोड होता है हमेशा पॉजिटिव। और कैथोड हमारा डायोड कैसा होता है? कैथोड हमारा जो डायोड होता है वो होता है, वो कैसा होता है? वो होता है हमारा निगेटिव। ये डायोड कहाँ पे होता है? ये वैक्यूम ट्यूब्स में आपको डायोड देखने को मिल जाता है, जब मैंने वैक्यूम ट्यूब्स पढ़ाया था। तो ये मैं इसलिए कह रहा हूँ, पिछले एपिसोड देख कर आइए। चलिए अब यहाँ पे ब्लॉक डायग्राम देख लेते हैं किसका, माइक्रो कंप्यूटर का। तो एक माइक्रो कंप्यूटर में क्या होता है, इनपुट डिवाइस होती है, ठीक है, बीच में होता है हमारा microprocessor. एक microprocessor में क्या क्या होता है वो जरा यहाँ पे देखने का ट्राई कीजिए। एक microprocessor में होता है एएलयू यानी कि arithmetic and logical unit, CU यानी कि control unit, register array, register हमारी मेमोरी और मेमोरी यूनिट, ठीक है। ये एक मतलब ये जो है ये सारी चीज़ें एक microprocessor में होती हैं। और मैं आपको इसी वीडियो के बीच में बता दूं, जिस वीडियो, जिस बुक से मैं पढ़ा रहा हूं, यदि आपको नहीं दिख रहा है, यदि आपको थोड़ा परेशानी हो रही है तो आप इस बुक को परचेज कर सकते हो। ज़्यादा जानकारी के लिए इस बुक को डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, उसको जरूर चेकआउट करें, इस बुक के बारे में जानकारी प्राप्त करें, उसके बाद इसको खरीद सकते हैं आप, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। चलिए यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। तो एक microprocessor में जो है ये सारी चीज़ें होती हैं, उसके बाद जो है प्रोसेस करने के बाद ये आपको आउटपुट दे देता है। अब बात कर लेते हैं कि microprocessor consist of LU. एक microprocessor जो है एलयू होता है। एलयू क्या होता है? Arithmetic and logical unit. इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है आपके कंप्यूटर में जितने भी अर्थमेटिक यानी कि जोड़ घटाना, गुणा भाग, plus minus, addition, subtraction, dividation, ये जितने भी चीजें हैं ये एक एलयू यूनिट का काम होता है। यानी कि और, और लॉजिकल भी ले लीजिए, ये तो अर्थमेटिक आपका हो गया, ए से होता है आपका अर्थमेटिक, ठीक है, क्या हो गया अर्थमेटिक, और एल से आपका हो गया लॉजिकल। लॉजिकल क्या चीज होती है? लॉजिकल का मतलब होता है जैसे मान लीजिए is greater than, is, is equal than, is lesser than, ये सारे जो ऑपरेशन होते हैं ये कहलाते हैं लॉजिकल और यूनिट। तो एलयू का काम क्या है कि अर्थमेटिक और लॉजिकल यूनिट का काम करना, ठीक है। तो इसे मैं अभी इरेज कर देता हूं।
ज़्यादा ही कबाड़ फैल गया है। तो अब बात कर लेते हैं कंट्रोल यूनिट की। कंट्रोल यूनिट का काम होता है हमारे कंप्यूटर में सबको कॉम्बिनेशन बनाए रखना। जैसे मान लीजिए आपने कहा कि गाना प्ले करो, सॉन्ग प्ले करो, अब ये नहीं कि उसने वीडियो चला दिया तो कैसे काम बनेगा। कंट्रोल यूनिट का मतलब है जिसका जो काम है उसी को देना और कंट्रोल रखना। रजिस्टर एरे, ये एक मेमोरी टाइप है, ठीक है। Where ALU performs arithmetic and logical operation on the data received from an input device or memory. देखिए एलयू क्या करता है, अर्थमेटिक और लॉजिकल ऑपरेशन को परफॉर्म करता है जो भी डेटा आपका इनपुट के तौर पर दिया जाता है, ठीक है। कंट्रोल यूनिट जो है वो कंट्रोल करती है instruction and flow of data within the computer. जो आपने इंस्ट्रक्शन दी और जहां पे डेटा भेजना है उसको कंट्रोल करता है आपका control unit. And register array consist of register identified by like B C D E H L and accumulator. तो रजिस्टर एरे जो आपका है वो जो है रजिस्टर्स को ग्रुप होता है, ठीक है। ये एक मेमोरी टाइप है। जबकि बात करें अब आपका इवोल्यूशन ऑफ microprocessor की, microprocessor का विकास किस तरह से हुआ वो समझ लीजिए। We can categorize the microprocessor according to the generation और according to the size of microprocessor. Microprocessor को जो है हम कैटेगराइज कर सकते हैं उनकी जनरेशन और उनके साइज के आधार पे। चलिए फर्स्ट जनरेशन है, फर्स्ट जनरेशन में जो microprocessor थे वो थे फोर बिट microprocessor. किस टाइप के microprocessor थे? Four bit microprocessor. The first generation microprocessor were introduced in the year 1971 1972 by Intel Corporation. देखिए फर्स्ट जनरेशन के जो microprocessor स्टार्ट हुए फर्स्ट जनरेशन के, वो 1971 1972 तरफ स्टार्ट हुए इंटेल कॉर्पोरेशन द्वारा, जो आजकल आप फेमस देखते हो, तो पुरानी कंपनी है। It was named Intel 4004। तो जो पहला हमारा microprocessor था वो Intel 4004, since it was a four bit processor. ये एक फोर बिट प्रोसेसर था क्योंकि फर्स्ट जनरेशन में हम पढ़ रहे हैं। It was a processor on a single chip, ये एक सिंगल चिप पर प्रोसेसर होता था। It could perform simple arithmetic and logical operation such as addition, subtraction, boolean or and, boolean and. तो यहाँ पे देखिए वही बताया जा रहा है, ये दरअसल यहाँ पे प्रोग्रामिंग की चीज़ आ गई है। जैसे यदि आप पाइथन पढ़ते हैं तो उसमें आपको बताया जाता है लॉजिकल ऑपरेशन। लॉजिकल ऑपरेशन में आपके दो ऑपरेटर होते हैं और एंड एंड। तो ये लॉजिकल ऑपरेशन बताया जा रहा है, ट्रू एंड फॉल्स, ये चीज़ें, एडिशन सब्ट्रैक्शन और आ, तो ये चीज़ें। तो पहले जो आपके थे microprocessor उसमें अर्थमेटिक एंड लॉजिकल ऑपरेशन हो सकते थे, ठीक है। अर्थमेटिक और लॉजिकल ऑपरेशन ही परफॉर्म करता था। और <clears throat> अर्थमेटिक आपके एडिशन सब्ट्रैक्शन और जोड़ घटाना गुणा भाग। अर्थमेटिक में देखिए इसमें बताया जा रहा है एडिशन और सब्ट्रैक्शन, ठीक है, एडिशन और सब्ट्रैक्शन ही होता था। और लॉजिकल में बात की जाए तो वो बुलियन ओ आर या फिर और एंड बुलियन एंड, तो ये ऑपरेटर हैं, ठीक है। ये लॉजिक, लॉजिक होता है इसमें कि ये काम हो जाए या फिर ये काम हो जाए और या एंड, जब दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होंगी तो हो जाएगा काम।
ठीक है, तो ये लॉजिकल ऑपरेशन है, जब तक आप प्रोग्रामिंग नहीं पढ़ोगे तो आपको नहीं समझ आएगा कि यहाँ पे कैसे लॉजिक है। It had a control unit. आप चाहो तो इसको जानने के लिए आप पाइथन जो हमने कोर्स बना रखा है इसी चैनल पे उसको चेकआउट कीजिए, वहाँ पे मैंने ऑपरेटर्स पढ़ाए हैं पाइथन में, वहाँ पे आपको इसके बारे में डिटेल में जानकारी मिल सकती है। I had a control unit capable of performing control functions like fetching an instruction from storage memory, decoding it and then generating control pulses to execute it. ये जो है control unit, it had a control unit, इसके पास एक जो है कंट्रोल यूनिट होती थी capable of performing control function, जिसके पास क्षमता थी परफॉर्म करने की कंट्रोल फंक्शन, जैसे कि फेचिंग एन इंस्ट्रक्शन, किसी इंस्ट्रक्शन को फेच करना, यानी कि आपने इनपुट दिया उसको फेच करना, from storage memory, storage memory से, ठीक है। मान लीजिए आपको कोई मूवी चाहिए, आपने इंस्ट्रक्शन दी, अब उसको जो है मेमोरी से फेच करना, ठीक है। अब उस मेमोरी में जो सेव है इंफॉर्मेशन उसको डिकोड करना, फिर उसको आउटपुट के जरिए आपको अच्छे से दिखा देना ताकि आपको समझ आ जाए। और भी इसके ये चीज़ें हैं, ठीक है। बात कर लेते हैं सेकेंड जनरेशन की। सेकेंड जनरेशन में जो microprocessor थे वो 8 बिट के हो गए, 8 bit microprocessor. The second generation microprocessor were introduced in 1973 gain by my Intel. तो 1973 में सेकेंड जनरेशन के जो microprocessor थे वो इंट्रोड्यूस किए गए। It was a first 8 bit microprocessor, तो, तो इंटेल के द्वारा ही किए गए, ठीक है। It was a first 8 bit microprocessor which could perform arithmetic and logical operation और 8 बिट वर्ड्स। ये 8 बिट जो वर्ड्स था, 8 बिट्स यहाँ पे वर्ड्स यूज हो रहा है, उसका मतलब ये है कि 8 बिट का जो जितना भी डेटा होता है उस पर जो है अर्थमेटिक एंड लॉजिकल ऑपरेशन को ये परफॉर्म कर सकता था। It was Intel 8008 and another improved version was Intel 8018, 188। तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि इंटेल 8008 और उसके बाद जो इम्प्रूव वर्जन था इंटेल 8088, ये 8 बिट microprocessor के यानी कि सेकेंड जनरेशन के एग्जाम्पल हैं। थर्ड जनरेशन आई, थर्ड जनरेशन में जो microprocessor थे वो 16 बिट के हो गए। The third generation microprocessor introduce in 1978, 1978 में इंट्रोड्यूस किए गए, वर रिप्रेजेंटेड बाय इंटेल, ज़्यादातर इंटेल के द्वारा ही है। Intel 8086, Zilog Z 800 and 80 to 86, ये सब एग्जाम्पल हैं, which were सोलह, which were 16 bit processor with performing like mini computer, जो मिनी कंप्यूटर की तरह परफॉर्म करते थे और 16 बिट प्रोसेसर थे थर्ड जनरेशन के। फोर्थ जनरेशन आई, फोर्थ जनरेशन में microprocessor जो है की साइज हो गई 32 बिट microprocessor. ये जो 32 बिट और 16 बिट आप सुन रहे हो ये कुछ नहीं और सिर्फ डेटा है, ठीक है, इतना डेटा इसकी क्षमता थी 32 बिट, ठीक है, कि इतना का क्षमता है इसके पास, ठीक है। ये बिट कहाँ पे लगता है, बाइनरी में जो डेटा होता है उसकी जो क्षम-, मतलब बाइनरी में डेटा जो स्टोर होता है उसको मापने के लिए बिट का उपयोग किया जाता है।
तो बाइनरी नंबर्स आप पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि उसमें किस तरह से होता है। तो फोर्थ जनरेशन आई, फोर्थ जनरेशन में क्या हुआ, 32 बिट के microprocessor बनने लगे। Several different companies introduced the 32 bit microprocessor. अब इस बार जो है कुछ और कंपनी आई जिन्होंने 32 बिट के microprocessor भी इंट्रोड्यूस किए। इंटेल 80,386 इसका मोस्ट पॉपुलर जो है microprocessor है फोर्थ जनरेशन का। फिर आई फिफ्थ जनरेशन और वो अभी भी चल रही है, जिसमें आपके microprocessor आए किस सिक्सटी फोर बिट microprocessor. यदि आपको नहीं पता तो आपको पता होना चाहिए कि आपके जो, जैसे मेरा ये कंप्यूटर है तो ये सिक्सटी फोर बिट microprocessor है, ठीक है, किसी का होता है थर्टी टू बिट। ये देखिए बिट पे डिपेंड करता है कि आपके जो सिस्टम है, आपका जो कंप्यूटर है, उसमें पर्सनल कंप्यूटर जो आपका है उसमें कितना क्षमता का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होगा। यदि सिक्सटी फोर बिट है तो आपका सिक्सटी फोर वाला इंस्टॉल होगा सॉफ्टवेयर। यदि आपकी किसी की क्षमता बत्तीस फीट होती है, बिट होती है, यानी कि थर्टी टू बिट होती है, तो थर्टी टू बिट वाला जो माइक्रो क्षमता वाला सॉफ्टवेयर आपके में इंस्टॉल होगा। जिस तरह से आप अपने मोबाइल फ़ोन में एंड्रॉयड से ऐप इंस्टॉल करते हो, उसी तरीके से जब सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल किया जाता है आपके पर्सनल कंप्यूटर में, तो उसमें पूछा जाता है कि थर्टी टू बिट है कि सिक्सटी फोर बिट है। तो मेरा जैसे सिक्सटी फोर बिट है और ये फिफ्थ जनरेशन के microprocessor हैं। चलिए पढ़ लेते हैं। From 1995 to now we are in the fifth generation. उन्नीस सौ पचानवे से हम फिफ्थ जनरेशन में। आफ्टर एट्टी थाउजेंड एट्टी फिफ्टी सिक्स, eight fifty six, ये अस्सी हजार आठ सौ छप्पन इंटेल के बाद जितने भी इंटेल आए वे सब न्यू प्रोसेसर थे, जिनको नाम दिया गया Pentium processor followed by Pentium Pro CPU, ठीक है, Pentium processor which allows multiple CPUs in a single system to achieve multi processing. जिसमें क्या था, उसमें मल्टीपल सीपीयू थे एक सिंगल सिस्टम में, ठीक है, एक ही सीपीयू में कई सारे, मतलब उन्होंने बना दिए, कोर बना दी कि एक सीपीयू है, मान लीजिए ऐसे, मान लीजिए यहाँ पे जगह खाली हो तो मैं आपको बता दूं कि इन्होंने फिर क्या किया कि मान लीजिए एक सीपीयू है, उसमें जो है इसमें उन्होंने कोर बना दी कि एक ही सीपीयू को मल्टीपल सीपीयू बना दो, यानी कि एक ही सीपीयू को कई भागों में बांट दो, dual core, octa core, multi core, quad core, इस तरह से बांट दो तो ऑटोमेटिक एक सीपीयू में कई सारे सीपीयू हो जाएंगे, उनको अलग अलग काम सौंप दो तो काम तेजी से होने लगेगा। फिर ये जो 64 बिट microprocessor आए, इनमें इंप्रूवमेंट हुआ और इसमें जो है सीपीयू एक सिंगल सिस्टम में कई सारे मल्टीपल प्रोसेसिंग होने लगी। Other improved 64 bit processor are Celeron dual quad octa core processor. तो यहाँ पे वही चीज बताई जा रही है, ठीक है। चलिए आप पढ़ लेते हैं types of cpu. सीपीयू के प्रकार क्या होते हैं, टाइप्स कितने होते हैं। तो सीपीयू जो है मुख्यतः जो है, यहाँ पे मैं आपको टाइप बताने वाला हूँ, तो समझ लीजिए टाइप क्या होते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे आपको टाइप बता देता हूँ एक सीपीयू के टाइप्स क्या होते हैं। तो CPU are mostly manufactured by Intel and AMD. CPU जो है मोस्टली जो है इंटेल और एएमडी के द्वारा बनाए जाते हैं। ये कुछ नहीं और सिर्फ कंपनियां हैं। मैं आपको बीच में वीडियो में बता दूं कि जिस बुक से मैं पढ़ा रहा हूं उस बुक को यदि आप परचेज करना चाहो तो उस बुक को आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया उससे आप जरूर इस बुक को परचेज कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जरूर एक बार चेकआउट तो जरूर ही करें कि क्या इस बुक की खासियत है। तो इस बुक को आप परचेज कर सकते हो, ठीक है, जिसे मैं पढ़ा रहा हूँ। CPUs are most manufactured by Intel and AMD. Intel और एएमडी के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है ज़्यादातर CPU. Each of manufacturer its own types of CPUs in modern times. There are lots of CPU types in market. Some of the basic of are described below. CPU देखिए कई टाइप के होते हैं। Single core CPU, single core CPU होता है जिसमें एक कोर होती है सीपीयू में, ठीक है। Single core is the oldest type of computer CPU. ये जो सिंगल कोर सीपीयू होता है मतलब बहुत ही घटिया मान सकते हो। सिंगल कोर के बाद आता है dual core, इस dual core के बाद आता है quad core, quad core के बाद आता है octa core. इस तरह से जितने भी आगे आने वाले होते हैं उनमें क्या होता है कि सीपीयू को उतने भागों में बांट दिया जाता है। जैसे सिंगल कोर जो सीपीयू है उसमें आपकी सिर्फ एक ही कोर होगी, यानी कि सीपीयू को जो है काटा नहीं जाएगा, यानी कि सीपीयू के अंदर सिर्फ एक ही सीपीयू होगा। जबकि dual core में जो क्या है एक ही सीपीयू को दो भागों में ऐसा बांट दिया गया है कि जिसमें दो काम कर ले, ठीक है, लेकिन सीपीयू आपका एक ही रहेगा, बस उसको कोर कर दी जाती है, बांट दिया जाता है काम को, इस ये फर्क होता है। तो सिंगल कोर सीपीयू में क्या होता है कि आपका एक ही सीपीयू है, ठीक है, वही है, उसको मतलब सीपीयू को बांटा नहीं गया है, किसी में काटा नहीं गया है, बस एक ही सीपीयू है आपका, ठीक है। तो ये होते हैं आपके सिंगल कोर सीपीयू जो सबसे पहले इंट्रोड्यूस हुए थे। उसके बाद ये काटने छांटने की प्रक्रिया शुरू हुई, उसके बाद जो हमारे सीपीयू हैं और एडवांस होते चले गए। आजकल तो मल्टी कोर यानी कि एक ही सीपीयू को उसको अलग अलग कामों में बांट देना कोर के हिसाब से, तो उसको हम आप कार के हिसाब से कह देते हैं कि ये कितने कोर का है, जितने ज़्यादा कोर लोगे उतना महंगा मिलेगा। Single core is the oldest type of computer which was used in 1970s। 1970s की तरफ सिंगल कोर सीपीयू ही आते थे। It has only one core, इसके पास सिर्फ वन कोर होती थी, ठीक है। To process different operation it can start only one operation at a time. ये सिर्फ एक टाइम पर एक ही ऑपरेशन को स्टार्ट कर सकता था। The CPU switches back and forth between different sets of data streams when more than one program runs. So it is not suitable for multitasking. इसमें मल्टीटास्किंग नहीं हो पाती थी क्योंकि इसमें एक ही सीपीयू था, एक ही कोर थी सिंगल कोर सीपीयू में, ठीक है। और <clears throat> इसकी बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन नहीं थी, मतलब बहुत ज़्यादा उपयोग नहीं कर सकते। The performance of this CPU is mainly dependent on the clock speed. It will it is still used in various device such as smartphone. Single core CPU ऐसा नहीं है कि अभी भी उपयोग नहीं होते हैं, ये आज भी उपयोग होते हैं स्मार्टफोन में, ठीक है। लेकिन स्मार्टफोन भी जो है वो अब स्मार्ट हो चुके हैं, उसमें single core single core CPU अब नहीं ज़्यादातर आता है, अब सब में dual core, quad core ये सब आने लगे हैं, ठीक है। तो अभी अब जो है स्मार्टफोन भी नहीं लेते हैं, बहुत ही घटिया होगा वो भले ले ले।
ठीक है, अब आ जाती है बात dual core सीपीयू की। dual core सीपीयू क्या होते हैं, जिसमें दो कोर में बांट दिया जाता है एक सीपीयू को, मतलब सीपीयू जैसे आपका एक ही रहेगा, बस उसमें क्या है कि दो भागों में बांट दिया जाता है इस तरह से, दो कोर कर दी जाती हैं तो उसको हम कहते हैं dual core सीपीयू। ठीक है, सीपीयू एक ही रहता है, बस काम उसको दो दे दिए जाते हैं तो अपना अपना काम करो। As the name suggest dual core CPU contains two core. Dual core CPU जो है दो कोर, कोर को कंटेंस करता है एक सिंगल इंटीग्रेटेड सर्किट पर, एक सिंगल आईसी पर। ये जो है पूरा, ये जो पूरा घिरा हुआ है, दोनों को घेरे हुए है, वो इंटीग्रेटेड सर्किट है, आईसी है। Although each core has its own controller and cache, they are linked together to work as a single unit and thus can perform faster than the single core processor and can handle multitasking more efficiently than single core processor. ये जो है एक ही समय में दो काम कर सकते हैं एफिशिएंटली, मल्टीटास्किंग। ठीक है, और मल्टीटास्किंग पार्ट का यहाँ पे इसलिए यूज किया गया है क्योंकि सिंगुलर और प्लूरल में आप यदि देखोगे तो एक के बाद यदि दो चीज़ें जहाँ भी इंग्लिश में हो जाती हैं उसको हम मल्टीटास्किंग कह सकते हैं, क्योंकि प्लूरल तो प्लूरल ही होता है ना, और प्लूरल का मतलब मल्टीटास्किंग है, जबकि यहाँ पे काम जो है वो दो ही हो रहे हैं दे-, देखा जाए तो। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं। वहीं पे बात करें quad core processor, quad core CPU की। quad core सीपीयू क्या होता है, दिस टाइप, इसमें क्या होता है आपका सीपीयू एक ही रहता है लेकिन इसको चार भागों में बांट दिया जाता है। ठीक है, ऐसे तो ये आपका quad core सीपीयू हो जाता है जिसमें चार उसको मुंह दे दिए गए हैं कि खाओ खाना, अपना अपना काम करो, तो इसमें चार काम एक ही साथ हो जाते हैं। मतलब इसका ये मतलब नहीं कि चार काम हो जाते हैं, मतलब चार तरीके से जो काम ये दो मुंह से खा पाता था ये काम चार मुंह से खाएगा तो जल्दी पा-, खाना पच जाएगा। This type of CPU comes with dual, two dual core processor. इसमें जो है dual core processor डबल कर दिए जाते हैं। ठीक है, तो dual core processor दो कर दिए जाएंगे तो डुअल डुअल हो जाएगा फोर, वही बन जाएगा quad. Quad it one integrated circuit, वही मतलब आईसी पर जो है आसपास जो है आईसी पर, अ, धरे होते हैं, रखे होते हैं। So a quad core processor is a chip that contains four independent units called cores. ये फोर यूनिट्स को, ठीक है, और वही सब चीजें हैं और उसमें कुछ और नहीं है। चलिए अब बात कर लेते हैं quad core सीपीयू की। सॉरी, quad core तो हो चुका है, quad core हो चुका है, quad core हो चुका है। ये दरअसल है, <clears throat> ये दरअसल क्या था, quad core यहाँ पे शायद octa core होना चाहिए था, ये quad core कैसे हो गया? तो एक होता है octa core, ठीक है, ओ सी टी ए, तो यहाँ पे गलती ये हुई है। तो octa core processor में क्या होता है, एक ही सीपीयू को आठ भागों में बांट दिया जाता है। ठीक है, एक सीपीयू को आठ भागों में बांट दिया जाता है। ठीक है, और दूसरे शब्दों में कहें तो quad core processor को डबल कर दिया जाता है एक ही इंटीग्रेटेड सर्किट पे। उसके बाद आता है हमारा मल्टी कोर प्रोसेसर। तो मल्टी कोर प्रोसेसर में जो है आठ से ज्यादा कोरें होती हैं। ठीक है, octa core processor में आठ कोरें होती हैं, quad core processor में फोर कोरें होती हैं, जबकि मल्टी कोर प्रोसेसर में आठ से ज्यादा कोरें होती हैं। Working of a microprocessor, एक microprocessor की वर्किंग क्या होती है वो समझ लीजिए। तो microprocessor की working, the micro initially द इंस्ट्रक्शन इन <clears throat> जो इंस्ट्रक्शन है are storage in the storage memory of the computer in sequential order. The microprocessor fetches those instruction from the storage area. जो भी इंस्ट्रक्शन है वो स्टोरेज एरिया मेमोरी से फेच करता है। देन डिकोड इट. उसके बाद जो जैसे मान लीजिए आपने कहा कि कंप्यूटर से मूवी दिखाओ तो कंप्यूटर उस इंस्ट्रक्शन जो आपके द्वारा दी गई उसको हिसाब से सबसे पहले मेमोरी में आपसे उठाएगा, उसको फेच करेगा, उसके बाद जो वो मेमोरी में आपकी स्टोर है मूवी वो बाइनरी नंबर्स में होती है, उसके बाद उसको डिकोड करना, फिर आपके सामने प्रस्तुत करना, इसका काम होता है। It execute those instruction till stop instruction is meet, जिसके जब तक आप स्टॉप नहीं कर देते हो देखना। Then it sends the result in binary form to output port. Between these process the register stores the temporary data and ALU perform like computing function. चलिए अब यहाँ पे बात कर लेते हैं फीचर्स क्या होते हैं microprocessor की। तो microprocessor जो हैं वो लो कॉस्ट होते हैं, ठीक है, और बहुत ही कम सस्ते मिल जाते हैं due to integrated circuit technology. Integrated circuit technology के द्वारा, आईसी टेक्नोलॉजी के द्वारा एक कम इनकी कीमत होती है। हाई स्पीड होते हैं, ठीक है, हाई स्पीड से काम करते हैं। स्मॉल साइज होती है, छोटा साइज होता है। वर्सेटैलिटी होती है, यानी कि एक ही समय पर आप बहुत सारे काम करवा सकते हो। लो पावर कंजम्पशन होता है, बहुत कम क्षम मतलब पावर आपकी लेते हैं। लेस हीट जनरेशन, बहुत कम आपका जो है हीट जनरेट करते हैं। हीट की यहाँ पे बात आएगी तो मैं आपको बता दूं, जो पहले वैक्यूम ट्यूब्स होते थे, जो मैं आपको पिछले चैप्टर में बता चुका हूँ, वो वैक्यूम ट्यूब्स बहुत ज़्यादा जो है हीट को प्रोड्यूस करते थे, लेकिन इसमें बहुत कम हीट होती है, होती ही नहीं है लगभग तक देखा जाए तो। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि रिलायबल होते हैं microprocessor जो है वो सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजी से बने होते हैं और ये बहुत ज़्यादा रिलायबल होते हैं, एक्यूरेसी बहुत बढ़िया होती है। पोर्टेबल होते हैं due to the small size and lower consumption processor. Portability का मतलब ये है कि इसको आप निकाल करके किसी दूसरे कंप्यूटर में लगा सकते हो, किसी दूसरे का तीसरे में लगा सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जितने ज़्यादा हो उतने ज़्यादा चैनल को दूसरों के साथ शेयर जरूर करें, क्योंकि यहाँ पे बेस्ट ऑफ बेस्ट कंटेंट आपको दिया जाता है। एपिसोड 9 द एंड।